इस सेगमेंट में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Theorem of Perpendicular Axis. ये भी मोमेंट ऑफ इनर्शिया सेगमेंट से जुड़ा हुआ है। हिंदी में इसे हम बोलेंगे लंबवत अक्षों का प्रमेय। पिछले टर्न पे हम लोगों ने Theorem of Parallel Axis देखा था और उसका प्रूफ भी समझा था। आज हम लोग Theorem of Perpendicular Axis पढ़ेंगे। तो ये थ्योरम भी प्लेन लेमिनर बॉडी के लिए ही अप्लाई होता है। तो मान लीजिए हमारे पास प्लेन लेमिनर बॉडी है। प्लेन लेमिना का मतलब हुआ समतल पटल। तो यहाँ पे एक ये समतल पटल नुमा एक ये बॉडी है और मान लेते हैं इसका टोटल मास एम है। अब यहाँ पे ये जो बॉडी है ये मान लीजिए एक्स वाई प्लेन में रखा हुआ है। तो ये एक्स एक्सिस हो गया, ये वाई एक्सिस, और इस प्लेन, ये जो लेमिनर बॉडी है इसके प्लेन के परपेंडिकुलर ये एक्सिस है जेड। अब ये जो लेमिनर बॉडी है इसको जेड एक्सिस के अलोंग रोटेट किया जाता है, मान लीजिए ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से, यानी एक्सिस ऑफ रोटेशन क्या है, जेड एक्सिस। तो यहाँ पे हमको यह, ये निकालना है कि मतलब इनके बीच में रिलेशन निकालना है कि एक बार मान लीजिए हम इसको जेड एक्सिस के अलोंग रोटेट करते हैं तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकल के आता है I Z. एक बार हम इसको एक्स एक्सिस के अलोंग रोटेट करते हैं तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकल के आता है आई एक्स। एक बार हम लोग वाई एक्सिस के अलोंग रोटेट करते हैं तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकल के आता है आई वाई। तो ऐसा पाया गया है इनके बीच में रिलेशन ये होता है कि ये दोनों देखिए एक्स वाई एक प्लेन में है, जेड इसके परपेंडिकुलर है, तो ये I Z बराबर I X plus I Y होता है। ये रिलेशन इनके बीच में होता है, ठीक है। इसी को हम लोग Theorem of Perpendicular Axis कहते हैं, इसी को हम लोग प्रूफ करने वाले हैं। क्लियर। तो इसके लिए हम लोग पहले क्या करेंगे, एक ये जो प्लेन लेमिनर बॉडी है इस पे एक ये कोई पॉइंट मान लेते हैं जिसका मास है एम। अब ये जो मास एम है ये इस ओरिजिन जहाँ पे ये तीनों एक्सिस एक दूसरे को कट करते हैं वहाँ से आर दूरी पे है। मैं यहाँ पे ये परपेंडिकुलर इस पॉइंट से डालता हूँ अगर एक्स एक्सिस पे, तो जहाँ पे ये कट करता है वहाँ से यहाँ तक की दूरी है एक्स, और यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करता हूँ तो ओ से यहाँ तक की दूरी है वाई। आप ऐसे क्लियर इस डायग्राम में देखिए, एक्स ये, ये परपेंडिकुलर है, आपको भले ये अजीब लग रहा हो पर ये थ्री डी में है तो यहाँ पे ये 90 डिग्री बना रहा है। यानी कहने का मतलब अगर आप ट्रायंगल कोई पकड़े, जैसे ओ एम मान लीजिए ये है, ये क्यू मान लीजिए, ओ एम क्यू पकड़िए तो यहाँ पे क्यू पे जो एंगल है वो 90 डिग्री है, यानी ओ एम क्या है, ओ एम कर्ण है, हाइपोटेनस है। समझ में आया, क्योंकि यहाँ पाइथागोरस प्रमेय भी यूज होगा, और ये वाला दूरी चूंकि वाई है तो ये भी वाई होगा, यानी R square is equal to X square plus Y square. ये रिलेशन याद रखिएगा, इसका यूज हम लोग आगे करेंगे इसी टॉपिक में, ठीक है। क्योंकि ये पूरा का पूरा ये जो डायग्राम आप यहाँ पे देख रहे हैं ये एक्स वाई प्लेन में बना हुआ है, इसलिए आपको ये ऐसा समझ में आ रहा है कि ये कैसे 90 डिग्री होगा, बट ये परपेंडिकुलर ड्रॉ किया गया है यहाँ इस एम पॉइंट से।
ठीक है, एम पॉइंट से यहाँ परपेंडिकुलर और यहाँ परपेंडिकुलर ड्रॉ किया गया है। ठीक है, तो हम लोग आगे बढ़ते हैं, पहले स्टेटमेंट देख लेते हैं। स्टेटमेंट क्या है? The moment of inertia of a body about perpendicular axis is equal to the sum of its moment of inertia about any two mutually perpendicular axis in plane of lamina, जो कि x और y की बात कर रहा है, intersecting on the first axis। यानी किसी समतल पटल का लंबवत अक्ष के परितः जड़त्व आघूर्ण इस अक्ष को काटने वाले समतल पटल के तल में ही किन्हीं दो लंबवत अक्षों के परितः जड़त्व आघूर्ण के योग के बराबर होता है। यानी I Z equal to I X plus I Y square. अब इसका प्रूफ देखने के लिए हम लोग यहाँ पे ये जो पार्टिकल लिए हैं एम, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ओ के अलोंग यानी इस जेड एक्सिस के अलोंग निकालेंगे। तो ये अगर इस प्रकार से ये रोटेट कर रहा है ये पार्टिकल जेड एक्सिस के अलोंग, ओ के अलोंग, तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या हो जाएगा? इसका moment of inertia I Z equal to हो जाएगा summation of M R square. और अभी अभी हमने बताया कि आर स्क्वायर इक्वल टू क्या होगा, X square plus Y square. तो यहाँ पे ये समेसन बढ़ जाएगा, ये I Z equal to summation M X square plus summation M Y square. अब एम एक्स स्क्वायर क्या है? ये है moment of inertia along X axis, और समेसन एम वाई स्क्वायर क्या है, moment of inertia along Y axis, same पटल का, सेम लेमिना का। ठीक है, तो यहाँ पे ये प्रूफ हो जाता है I Z equal to I X plus I Y. इस दोनों फार्मूले को याद रखिएगा, एक थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस का और दूसरा ये Theorem of Perpendicular Axis का। डायरेक्ट तो एग्जाम में पूछा ही जाता है, बट इसका सबसे ज़्यादा प्रयोग होगा जब हम किसी स्पेसिफिक बॉडी जैसे डिस्क हो गया, रेक्टेंगुलर लेमिना हो गया, स्फेयर हो गया, सिलेंडर हो गया, जब इनके हम लोग मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालेंगे तो वहाँ पे इन सभी थ्योरम्स का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो वहाँ पे इन थ्योरम्स का उपयोगिता ज़्यादा बढ़ जाता है। ठीक, तो ये बस एक छोटा सा टॉपिक था। आई होप आपको ये सेगमेंट पसंद आया होगा। ठीक है, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।